Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? I hope आप सब हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइज, आज की ये वीडियो उन सभी के लिए काफ़ी स्पेशल है जो अपने चेहरे के दाग धब्बे, डलनेस, ड्राइनेस और रूखेपन से परेशान है। चेहरे पर चमक नहीं है, चेहरा बहुत ज़्यादा डल लगता है, चेहरे पर ग्लो नहीं है, तो इस डीआईवाई को आप एक बार ज़रूर अप्लाई करें। चेहरे पर अगर आपके हल्के फुल्के रोवे हैं वो भी रिमूव होंगे और चेहरा इतना ज़्यादा टाइट, ब्राइट और लाइटर होगा कि आप काफ़ी खुश हो जाएंगे अपने फेस को देखकर। आपको इसे लगातार 10-15 दिन तक करना है, उसके बाद आप देखना आपका चेहरा कितना ज़्यादा लाइट होगा, ब्राइट होगा, टाइट होगा एंड चमकदार और खूबसूरत होगा। चेहरे पर कोई भी दाग धब्बा नहीं रहेगा। तो चलो वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सो सबसे पहले मैंने लिया है एक साफ़ सुथरा बॉल, उसमें ऐड कर रही हूँ मैं गेहूं का आटा जो हर किसी के किचन में अवेलेबल होता है, और उसमें ऐड करना है आपको एक चम्मच बेसन एंड एक चम्मच चावल का आटा। और दोस्तों ये तीनों चीज़ें अगर आपने रोज़ अप्लाई करना शुरू कर दिया अपने फेस पे तो आपके चेहरे पर इतना ज़्यादा चमक आएगा, चेहरे पर दाग धब्बे हैं वो भी दूर होंगे और झाइयाँ झुर्रियाँ सब ख़त्म होके चेहरा बहुत ज़्यादा खूबसूरत और शाइन करने लगेगा एंड चेहरे पर बहुत ज़्यादा ग्लो आ जाएगा। और उसमें मैंने हल्दी ऐड किया था आधा चम्मच, जो घर की हल्दी होनी चाहिए, मतलब ऑर्गेनिक हल्दी होनी चाहिए। एंड उसको मिक्स करने के लिए आप मिल्क ले सकते हैं। तो मैंने कच्चा दूध लिया है, अगर आपके पास बॉयल दूध है तो भी आप ले सकते हो, अगर कच्चा दूध अवेलेबल नहीं है घर में तो अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है इन सारी चीज़ों को और अप्लाई करना है। गाइस ये जो आपका फेस पैक है आप इसको ubtan की तरह समझ सकते हो, ubtan की तरह वर्क करेगा आपके फेस पे। चेहरा इतना ज़्यादा निखारेगा, चेहरे पर कोई भी दाग धब्बा पिंपल्स वगैरह अगर छोटे-छोटे ब्लैक हो जाते हैं ना, चेहरे पे छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं, वो भी ये रिमूव करेगा। तो फेस पर अच्छे से आपको अप्लाई कर लेना है जिस तरीके से मैंने इस वीडियो में आपको बताया है, और दो मिनट मसाज देनी है। अगर किन्हीं को शादी पार्टी में जाना है दस दिन के बाद तो आप दस दिन पहले ही इसको करना शुरू कर दें। चेहरा इतना ज़्यादा चमकेगा ना, लोग आपके चेहरे को देख के बोलेंगे कि पता नहीं किस पार्लर से कितने महंगा फेशियल इसने करवाया है। आप सबसे अलग लगोगे अगर आपने दस पंद्रह दिन पहले ये करना शुरू कर दिया। अगर आपको शादी पार्टी या फिर कोई स्पेशल डे में आपको जाना है तो, या फिर किसी की शादी होने वाली है, खास करके दुल्हन अगर आप बनने वाले हो तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं दस पंद्रह दिन पहले से। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है हमारे चेहरे को निखारने के लिए, चेहरे पर चमक बढ़ाने के लिए। ये काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट्स है। और जिस दिन आपको कहीं जाना है शादी पार्टी फंक्शन में, उस दिन अगर आप मेकअप करते हैं तो आपका मेकअप बहुत ही अच्छा, बहुत ही नेचुरल लगता है। और इस तरीके से अगर आप रेगुलर करते हो अपने फेस पर डीआईवाई यूज़ करते हैं तो आपको कभी भी पार्लर जाने की नीड नहीं पड़ेगी गाइस। आपका चेहरा इतना ज़्यादा शाइन करेगा, चेहरे पर इतना ज़्यादा ग्लो रहेगा कि आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि हम पार्लर जाकर फेशियल करवाएं।
और इन सारी चीज़ों से हमारा फेस कभी ख़राब भी नहीं होता। फेशियल करवाने से हमारा चेहरा दिन प्रतिदिन ख़राब होता जाता है। चेहरा चेहरे का जो पहला परत होता है ना, ऊपरी परत, वो इतने, इतना ज़्यादा पतला हो जाता है कि चेहरा झूलने लगेगा, लटकने लगेगा, साथ ही साथ आपको झाइयाँ भी हो सकती हैं। तो इसलिए बाहरी फेशियल से आप बचने की कोशिश करें, खुद से मेहनत करें और अपने चेहरे को चमकाएँ, दमकाएँ और खूबसूरत दिखाएँ। जो भी मिश्रण आपने बनाया है वो बच गया है, उसे आप अपने हाथों पर भी इस तरीके से ज़रूर अप्लाई करें। और आपको बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है गाइज, उतना ही सुखाना है जितना आप इजीली रिमूव कर पाओ। इसको डायरेक्ट धोने की बजाय आप इस तरीके से अगर इसको हटाएंगे, इसको रिमूव करेंगे तो आपके फेस के जो हेयर होते हैं, फेशियल हेयर जो हमारे छोटे-छोटे रोवे होते हैं, उसको ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर करेगा, जिससे धीरे-धीरे वो रिमूव हो जाएंगे। एक दिन में ही तो वो रिमूव नहीं होगा गाइस कि एक बार ही आपने ऐसे लगाया और एक बार में ही आपका हेयर निकल गया। अगर आप इसको रेगुलर करोगे तो ही आपके फेशियल हेयर जो होते हैं वो धीरे-धीरे कमज़ोर होने लगते हैं और वो रिमूव हो जाते हैं और फेस बहुत ज़्यादा शाइन करता है। तो आप इसी तरीके से हटा लें और बहुत ज़्यादा मत रगड़ें, जितना निकल सके उतना ही निकालें। उसके बाद आप प्लेन वाटर से अपने फेस को वॉश कर लें। फेस वॉश करने के बाद साफ़ कपड़े से आपको अपने चेहरे को पोंछना है। और आप देख सकते हैं कि मेरा चेहरा कितना ज़्यादा साफ़, क्लीन और क्लियर लग रहा है। चेहरे पर कोई भी तरीके का दाग, धब्बा, दाना नहीं है गाइज। और चेहरा इतना ज़्यादा टाइट होगा ना इन सारी चीज़ों से कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कितने उम्र के हैं। आपका फेस यंग लगेगा, चेहरा बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो चेहरे पर आपको थोड़ी सी मसाज भी करनी है, उसके लिए मैंने कोकोनट ऑयल लिया है। आप जिस भी चीज़ में कंफर्टेबल है, कोई क्रीम भी ले सकते हैं या फिर कोई जेल भी ले सकते हैं, जैसे एलोवेरा जेल या फिर कोई सीरम लेकर आप दो मिनट मसाज करें इस तरीके से। मसाज करने से क्या होता है कि हमारे फेस का ब्लड सर्कुलेशन काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ फेस पर अगर कोई लाइंस बन रहे हैं जो आगे जाके झुर्रियाँ बन जाती हैं, वो भी मिटेंगे। फोरहेड पे, आँखों के पास, माउथ के अराउंड हमारे बहुत ज़्यादा लाइंस बनने लग जाते हैं जो बहुत ज़्यादा गंदा लगता है। तो इस तरीके से अगर आप मसाज करते हो ऑयल से तो लाइंस मिट जाते हैं, जिससे हमारा चेहरा टाइट, ब्राइट और लाइट लगता है। सो I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी गाइज़। अगर पसंद आई तो please like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। Thanks for watching, bye bye.